आज का हमारा महत्वपूर्ण कंटेंट होने वाला है हिंदी विषय। ट्वेल्थ क्लास की हिंदी का हम करने वाले हैं। हिंदी अनिवार्य तीन घंटे पंद्रह मिनट का आपका पेपर होगा, पूर्णांक आपका अस्सी का होगा और इसमें आपके जो अंक भार होंगे, ज्ञान वाले, बोध वाले, ज्ञान उपयोग वाले, कौशल वाले, जिसको हम मौलिकता भी कहते हैं, उसका भार दिया हुआ है अंक भार। वस्तुनिष्ठ प्रश्न आपके कितने होंगे, अति लघुत्तरात्मक कितने होंगे, तो टोटल आपके जो प्रश्न होंगे एक मार्क्स वाले, वो देख लें कि आपके कितने एक मार्क्स वाले प्रश्न आने वाले हैं। तो टोटल आपके जो एक मार्क्स वाले पेपर आएंगे वो आएंगे तीस नंबर के। लघुत्तरात्मक होंगे वो आपके पाँच और दीर्घ उत्तरीय होंगे वो पाँच होंगे। निबंधात्मक प्रश्न इस प्रकार से होंगे आपके, जिनका अंक भार प्रतिशत में आगे दिया हुआ है। अब विषय वस्तु कहाँ से क्या पूछा जाएगा ये देख लेते हैं। आपका जो अपठित गद्यांश होगा, अपठित गद्यांश का मतलब ऐसा गद्यांश जो आपका पढ़ा हुआ नहीं है, देखा हुआ नहीं है, वो आएगा बारह मार्क्स का। रचनात्मक लेखन जिसमें पत्र और निबंध होगा वो होगा आपका नौ मार्क्स का, पत्र और निबंध। व्यवहारिक व्याकरण आपके आठ मार्क्स की होगी, अभिव्यक्ति और माध्यम आपके सात मार्क्स की होगी। तो ये आपका करवाया जा चुका है। व्यवहारिक व्याकरण और अभिव्यक्ति एवं माध्यम का वीडियो है वो सर, सरल और सहज विश्लेषण करके आंसर सहित डाला हुआ है। अब आपका जो आरोह है बुक है उसमें से बत्तीस मार्क्स आएंगे, यानी बत्तीस नंबर की होगी आपकी आरोह बुक, और वितान होगी बारह नंबर की। तो आरोह पे आपको ज़्यादा ध्यान देना है और वितान पे आपको थोड़ा सा कम ध्यान देना है। ये आपका जो बोर्ड द्वारा जारी ब्लूप्रिंट है उसके according very very most important प्रश्नों को सिलेक्ट करते हुए नोट्स के रूप में तैयार किया हुआ है। सबसे पहले हम देखेंगे छः नंबर का आपका आने वाला है अपठित गद्यांश, उसको अपठित गद्यांश को हल करना और ये जो छः मार्क्स हैं ये लेना बहुत ही आसान है, क्योंकि ये हमें इसी में से, इस गद्यांश में से ही पढ़ के अपने उत्तर सेलेक्ट करने हैं, तो ये कठिन नहीं है। गद्यांश को आप ध्यानपूर्वक पढ़ें, फिर की जो अपना पॉइंट है उसको नोट करते हुए आंसर तक पहुंचने का प्रयास हम आसानी से कर सकते हैं।
इस प्रकार से आपके गद्यांश के बाद प्रश्न होंगे जिसको हम आसानी से कर सकते हैं। दूसरा जो गद्यांश होगा वो भी छः नंबर का होगा और उसको भी हम आसानी से पढ़कर आसानी से उनके उत्तर हैं वो दे सकते हैं। व्यवहारिक व्याकरण आपकी करवाई जा चुकी है। करेंगे आरोह का पद्य भाग और इसमें खंड ए में किस प्रकार के प्रश्न मोस्ट इम्पोर्टेंट बन रहे हैं उनको देखने वाले हैं। कविता की उड़ान होती है, कैसी होती है? असीमित होती है कविता की उड़ान। अपाहिज को कमरे में बंद करने का उद्देश्य क्या है? तो उसके माध्यम से धन को कमाना। बादल राग कवितांश निराला ने किस काव्य संग्रह से उद्धृत किया है, कहाँ से लिया है? अनामिका से। तुलसीदास ने सबसे बड़ी आग किसको बताया? तो पेट की जो आग है उसको तुलसीदास जी ने सबसे बड़ी आग बताया है। तुलसीदास जी का कहना है कि पेट की आग है वो सबसे बड़ी आग होती है, यानी जिसको भूख हम कह सकते हैं। जग जिस पृथ्वी पर जोड़ा करता वैभव पंक्ति में जग क्या क्या जोड़ता है? तो प्रसिद्धि को। फिराक गोरखपुरी ने साहित्य में किस छंद का प्रयोग किया है? तो रुबाइया छंद का प्रयोग किया है फिराक गोरखपुरी ने। अति लघुत्तरात्मक प्रश्न जो कि आरोह पद भाग से बनेंगे और उत्तर सीमा होगी चालीस शब्द की। है यह अपूर्ण संसार न मुझको भाता, कवि बच्चन को यह संसार अपूर्ण क्यों लगता है? तो कवि बच्चन को ये जो संसार है यह अपूर्ण लगता है क्योंकि मानव जीवन में प्रेम ही सर्वोपरि है और जीवन की सरलता, समरसता सब प्रेम पर ही है, यानी सब प्रेम पे ही निर्भर करती है। कवि का ऐसा कोई प्रेमी हृदय नहीं मिला, कवि को ऐसा कोई प्रेमी हृदय नहीं मिला जिसमें वो अपनी भावनाएं व्यक्त कर सके, जिससे वो अपनी भावनाएं व्यक्त कर सके। इसलिए उनको लगता है कि संसार है यह पूर्ण है, पूर्ण नहीं है, क्योंकि यहाँ किसी भी व्यक्ति के सामने वो भावनाएं व्यक्त कर सके, सरल और सहज प्रेम कहीं प्रकट हो सके, ऐसा कहीं भी उनको नहीं लगा। जन्म से ही वे अपने साथ लाते हैं कपास। बच्चों का कपास के साथ क्या संबंध है? तो कपास बहुत हल्की और कोमल होती है तथा कोई भी चोट सहन कर सकती है। बच्चे भी हल्के फुल्के, कोमल, नाजुक और चोट सहन करने में समर्थ होते हैं। बच्चे गिरते हैं फिर उठते हैं, फिर गिरते हैं फिर उठते हैं। इसी कारण वे पतंग उड़ाते समय, खेलते समय भागदौड़ करते कर पाते हैं। इसमें बच्चे और कपास को उपमेय और उपमान का संबंध बताया गया है।
क्या तुमने भाषा को सहूलियत से बरतना कभी नहीं सीखा, पंक्ति का आशय क्या है? तो कवि कविता में चमत्कार का प्रदर्शन करने के लालच में कठिन शब्दों का प्रयोग कर देता है, जिससे कविता की संप्रेक्षणीयता है। संप्रेक्षणीयता मतलब शब्दों को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचना, सहजता है वो नष्ट हो जाती है, संप्रेक्षणीयता और सहजता नष्ट हो जाती है। भाषा को तोड़ना मरोड़ना उसके सीधे सरल अर्थ को नष्ट करता है, जिससे कविता का भाव है वो सौंदर्य है वो स्पष्ट नहीं हो पाता, ऐसा आचरण करना ही नासमझी माना जाता है। हम समर्थ शक्तिवान, हम एक हम एक दुर्बल को लाएंगे। एक बंद कमरे में प्रस्तुत कवि पंक्ति में कवि का कौन सा भाव व्यंजित हुआ है यहाँ? तो कविता की जो उक्त पंक्ति है उसमें कवि एक अपाहिज दुर्बल व्यक्ति के प्रति करुणा, संवेदना और सहानुभूति व्यक्त करता है। किस व्यक्ति के प्रति? अपाहिज व्यक्ति के प्रति। और साथ ही दूरदर्शन पर कार्यक्रम संचालन संचालकों की जो संवेदनहीनता है उस पर व्यंग और आक्षेप भी व्यक्त करता है। व्यंजित तो व्यक्त संवेदनहीनता पर व्यंग और आक्षेप व्यंजित हुआ है। शमशीर बहादुर सिंह की किन्हीं दो रचनाओं के नाम लिखने तो बात बोलेगी और काल तुझसे होड़ न मेरी, ये दो रचनाएं हैं। अटालिका नहीं रे आतंक भवन, कवि में अटालिका को आतंक भवन क्यों कहा गया है? कवि अटालिका को आतंक भवन इसलिए कहता है कि धनवानों के ऊंचे ऊंचे जो भवन है गरीबों को सुख देने वाले न होकर उनका शोषण करके आतंक फैलाते हैं तथा गरीबों में भय उत्पन्न करने के कारण इन अटालिकाओं को आतंक भवन कहा गया। तब प्रताप उर राखी प्रभु जहु नाथ तुरंत, ये पंक्ति किसने कब और किसको कही? ये हनुमान ने भरत को कही। संजीवनी बूटी ले जाते समय भरत ने अपने बाण से जब हनुमान जी को घायल कर दिया, जब अभिमंत्रित बाण पर बिठाया, तब हनुमान जी ने कहा कि आप बड़े प्रतापी राजा हैं, मैं आपके प्रताप का स्मरण कर तुरंत ही लंका श्री राम के पास पहुंच जाऊंगा। लघुत्तरात्मक प्रश्न कौन से बनेंगे? जो ज्ञान प्रयोग अभिव्यक्ति वाले होंगे, साठ से अस्सी शब्द के होंगे। छोटा मेरा खेत कविता में कवि ने खेत की समानता चकोर पन्ने से किस प्रकार कर दी कि खेत है वो चकोर पन्ने के समान है, ये क्यों कहा? तो कवि उमा शंकर जोशी छोटे चकोर खेत को कागज का पन्ना कहते हैं। कवि कर्म करना भी किसान के द्वारा खेती करने जैसा श्रम साध्यकारी है। कागज के पन्ने और खेत के आकार में भी समानता है, जैसे बुआई, अंकुरण और पौधों के फल फूल देने में है। भावार्थ यह है कि जिस प्रकार कविता शब्दों के बीजों द्वारा अंकुरित होती है, कल्पना के सहारे विकसित होती है, उसी प्रकार खेत को लहलहाते देख किसान भी प्रसन्न होता है और कवि का चौकोर पन्ना और किसान का छोटा खेत एक समान ही है। पेट की आग समन ईश्वर भक्ति का मेघ ही कर सकता है। तुलसी का यह काव्य सत्य क्या आज भी युग सत्य है? क्या वर्तमान समय में सत्य है? तुलसी जी कहते हैं या तुलसी जी स्पष्ट करते हैं कि ईश्वर भक्ति रूपी मेघ ही पेट की आग को बुझा सकते हैं। तुलसी का यह काव्य सत्य उस युग में भी सत्य था और आज भी सत्य है। प्रभु भक्ति से जो सत्कर्म की प्रवृत्ति बढ़ती है, अच्छे कर्मों की जो प्रवृत्ति बढ़ती है और सत्कर्म से व्यक्ति ईमानदार और अपने पेट की आग को शांत करता है। सत्कर्म और कर्मनिष्ठ निष्ठा से व्यक्ति आर्थिक स्थिति में सुधार कर आजीविका की समुचित व्यवस्था कर सकता है। उसी प्रकार कर्मनिष्ठ व्यक्ति से तुलसी का यह काव्य सत्य वर्तमान का सत्य दिखाई देता है। थोथी अंध आस्था और कर्महीनता से की गई भक्ति से व्यक्ति के पेट की आग नहीं बुझती। यानी तुलसी जी कर्म को महत्व देते हैं और थोथी अंध भक्ति का विरोध करते हैं। बादल राग कविता का मूल भाव क्या है? बाद बादल राग जो कविता है वो निराला जी की है और निराला जी की ये क्रांतिकारी भावों से परिपूरित कविता है और इस कविता में कवि ने बादलों को क्रांति का प्रतीक बताया है। कवि शोषित वर्ग के हित के लिए बादलों का आह्वान करते हैं। क्रांति के प्रतीक बादलों की गर्जना सुनकर पूंजीपति वर्ग है वो भयभीत हो जाता है, जबकि शोषित किसान वर्ग है उसके आभा भरे नेत्रों में देखता है। उस सॉरी उसके जो नेत्र हैं, आंखें हैं, वो आशा से भरे हुए हैं। अतः समाज में शोषित किसानों को उनका अधिकार दिलाने के लिए क्रांति की आवश्यकता है और शोषकों और पूंजीपति वर्ग के प्रति व्यंजनापूर्ण भावों की अभिव्यक्ति कर आर्थिक विषमता मिटाने पर जोर दिया जाता है, दिया गया है इसमें। जादू टूटता इस उषा का अब सूर्योदय हो रहा है। उषा कविता में भोर के प्राकृतिक जो सौंदर्य है उसका चित्रण अपने शब्दों में कीजिए। भोर होते ही आकाश में कुछ लालिमा फैलने लगती है, फिर जो नीले आकाश में सूर्य का गोर झिल झिलमिलाता तेज प्रकाश से युक्त बिंब चमकने लगता है, उससे उषा का जो प्राकृतिक सौंदर्य है वो समाप्त हो जाता है और ऐसा लगता है कि अब उषा का जादू टूट गया है और प्रातःकालीन आकाश राख में लिपे हुए चौके जैसा, लाल केसर से धुली हुई काली सील जैसा और बाद में सूर्योदय होने पर प्रकाश से जगमगाने लगता है।
दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता में व्यक्त भावों उद्देश्यों को व्यक्त करना है। विचार कौन से विचार हैं वो व्यक्त हुए? तो कवि हरिशंकर हरिवंश राय, कवि हरिवंश राय द्वारा रचित गीत है दिन जल्दी जल्दी ढलता। कवि ने प्रकृति की दैनिक परिवर्तनशीलता के संदर्भ में मानव मात्र के धड़कते हुए हृदय के भावों को सुनने की जो काव्यात्मक कोशिश है वो की है। प्रिय व्यक्ति से मिलने की उत्कंठ इच्छा या स्वजनों के मध्य रहने का सुकून पैरों की गति में चंचलता भर देता है। इस अनुभूति के सहारे हम शिथिलता को प्राप्त होने से बच जाते हैं। ये गीत गुजरते समय की तीव्रता का एहसास एवं लक्ष्य प्राप्ति की जोश लिए हुए है। हमें जल्दी से अपने लक्ष्य को प्राप्त करना होगा। यही संदेश इस कविता का मुख्य उद्देश्य है। कविता के बहाने कवि, कविता के बहाने कविता के आधार पर सब घर एक कर देने के माने क्या हो सकते हैं, बताइए। तो सब घर एक कर देने का आशय है कि आपसी जो भेदभाव है, अलगाववाद का जो बोध है, अलग होने का जो बोध है, भेदभाव है, आस पड़ोस के अंतर हैं, उनको समाप्त करके सभी प्राणियों के प्रति अपनत्व की जो भावना है वो रखना और वैसा ही आचरण करना। सब घर एक कर देने जैसा व्यवहार खासकर बच्चे करते हैं। बच्चे खेल में अपने पराये का भेद है वो भूल जाते हैं। सभी घरों को अपना घर जैसा ही मानते हैं और उसी प्रकार कवि भी अपनी कविता के माध्यम से सकल मानव समाज को समान मानकर अपनी बात कहते हैं। कविता के शब्दों में खेल के साथ मानवीय भावना जुड़ी हुई है, जिसमें सभी प्रकार की सीमाएं हैं वो स्वतः ही छूट जाती हैं। यह अपूर्ण संसार न तुझको भाता, इस पंक्ति के अनुसार कवि कि ये जो संसार अधूरा क्यों लगता है? तो इस संसार में सब कुछ अपूर्ण और अधूरा है, कुछ भी स्थायी नहीं है। सभी माया मोह में फंसे हुए हैं और राग द्वेष और स्वार्थ में लीन है, सभी स्वार्थपरता में लीन है। कवि का अपना अलग ही सपनों का संसार है, कवि उसी से पूर्णता पाता है। पतंग कविता के आधार पर पतंग की विशेषता क्या है उसका वर्णन करना है। तो पतंग कविता में कवि ने शरद ऋतु में आसमान में उड़ने वाली पतंगों का वर्णन किया है। कवि कहता है कि पतंग दुनिया की सबसे हल्की और रंगीन चीज़ होती है और वह दुनिया की सबसे पतले कागज़ से बनी होती है। उसमें बांस की सबसे पतली कमानी लगी होती है। बच्चे उसे आसमान में उड़ाते हैं बच्चे उसे आसमान में उड़ाते हैं और हल्की और नाजुक होने पर भी वह आसमान में खूब ऊंचाई पर उड़ती है।
बात की भाषा में बेकार घूमने की कविता का क्या आशय है? इसका आशय ये है कि क्लिष्ट और जो बनावटी भाषा है में व्यक्त होने के कारण कविता है वो प्रभावहीन हो गई है। श्रोता यानी सुनने वाला, पाठक यानी पढ़ने वाला उसे समझ नहीं सके। कवि का प्रयास भी असफल हो गया। दुरूह भाषा में भावाभिव्यक्ति असंभव हो गई है, यानी भाषा इस प्रकार से है इसकी कठिन दुरह है, जो कि उसका भाव है वो भी अभिव्यक्त होना संभव नहीं है। कमरे में बंद अपाहिज कविता के व्यंग पे टिप्पणी करनी है। कमरे में बंद कविता है, इसमें क्या व्यंग किया गया है? तो कमरे में बंद कविता में अपाहि अपाहिज कवि जो कविता है कमरे में बंद अपाहिज, इस कविता में कवि ने दूरदर्शन की, टेलीविज़न की यानी दूरदर्शन की संवेदनहीन कार्यप्रणाली है उस पर व्यंग किया है। दूरदर्शन पर सामाजिक और उद्देश्य पूर्ण कहकर जो कार्यक्रम दिखाए जाते हैं उनका छद्म उद्देश्य होता है। पीड़ितों की पीड़ा को पर्दे पर बेचकर अधिक से अधिक धन कमाना उनका मकसद होता है। किसी के दुख दर्द को तमाशा बनाना उनका मकसद होता है। उनको दर्शकों के सामने चटपटे व्यंजन की तरह परोसना अमानवीयता है। कवि ने इस वर्णीवर्ती पर इस प्रकार का जो कार्य है उस पर कविता ने करारी चोट, कविता के माध्यम से करारी चोट की है। सूर्योदय होने से उषा का कौन सा जादू है वो टूट जाता है, ये हमने ऊपर देख लिया। बादल राग कविता ए विप्लव के वीर किसे कहा गया है और क्यों? बादल राग कविता में विप्लव के वीर किसे कहा गया है और क्यों कहा गया है? तो बा, बादल राग कविता में निराला जी ने बादल को विप्लव का वीर कहा है। किसको कहा है? बादल को। और इस कविता में बादल को क्रांति का दूत कहा है। किसान के श्रम का लोभ लाभ है वो शोषित पूंजीपति उठा लेता है। मेहनत तो मजदूर कर रहा है, किसान कर रहा है, लेकिन उसका लाभ है वो पूंजीपति जो अमीर वर्ग है वो उठा लेता है। मेहनत करने से उसका शरीर दुर्बल हो गया और बाहें हैं वो थक गई हैं। वह क्रांतिकारी बादल को पुकार रहा है, वहीं उसको जीवनदायी जल देकर नव जीवन प्रदान कर, कर देते हैं। कौन? बादल, तथा शोषण से उसकी रक्षा करते हैं। निबंधात्मक प्रश्नों में इसमें से बनेंगे। मैं सीख रहा हूँ, सीखा ज्ञान भुलाना, कवि ने क्या सीखा और उसे क्यों भुला भुलाना चाहता है? तो कवि ने क्या सीखा है? कवि ने संसार को मूढ़ यानी मूर्ख माना है, क्योंकि लोग उस सांसारिक ज्ञान के पीछे पड़े हैं जो उन्हें सत्य तक नहीं पहुंचा सकता। वे परमात्मा तक पहुंचने वाले सच्चे आध्यात्मिक ज्ञान की है उपेक्षा कर देते हैं और अनुपयुक्त साधन जो कि भौतिक साधन है, भौतिक ज्ञान है, उसको अपनाकर परमात्मा को पाने की कामना करने वाला ये संसार है मूर्ख है। कवि ने ज्ञान को प्राप्त किया है।
ज्ञान तो प्राप्त किया है परंतु उसका ज्ञान भौतिक अनुभवों पर आधारित है, उसमें त्याग नहीं संग्रह की वृत्ति है। जो ज्ञान प्राप्त किया है कवि ने भौतिक साधनों से, अनुभवों से, वो ज्ञान है वो संग्रह है, उसमें त्याग नहीं है। गुणों के कारण किसी का सम्मान करने की भावना भी नहीं है। और चापलूस ठकुर सुहाती कहने वालों को महत्व देने का भाव अधिक है, यानी जो चापलूस लोग हैं उनको अधिक महत्व दिया जाता है, न कि गुणों को। गुणी व्यक्ति को महत्व नहीं दिया जाता, गुणों का सम्मान नहीं किया जाता। अतः ये लक्ष्य यानी सत्य है वो प्राप्ति में बाधक है। कवि इस ज्ञान को अपूर्ण मानते हैं, इसे भुला देना चाहते हैं। पतंग कविता का जो सौंदर्य भाव है उस पर प्रकाश डालना है। तो कवि ने वर्षा के अंत और शरद के आगमन का संकेत दिया है इस कविता के माध्यम से, यानी वर्षा ऋतु के अंत और शरद ऋतु के आगमन। शरद ऋतु के चित्रण में बिंबु के माध्यम से बाह्य प्रकृति का सजीव चित्रण प्रस्तुत किया है। कैसे कवि ने पतंग उड़ाने वाली जो पतंग उड़ाने में जो तल्लीन है बच्चे, वो जीते जागते चित्र खींचते हैं और बच्चों की तल्लीनता, साहस, निर्भीकता, चंचलता इत्यादि गुणों को कविता में साफ साफ प्रकट किया गया है। बच्चे पतंग की डोर पकड़े उसे उड़ा ही नहीं रहे, बल्कि स्वयं भी पतंग के साथ साथ आनंद लेते, प्रसन्नता से आकाश की ओर उड़ रहे। पतंग उड़ाने से प्राप्त जो साहस है, निर्भीकता है, वो बच्चों की भावी जीवन में संघर्षों का सामना करने की शक्ति उन्हें देता है। कविता के बहाने कवि कविता का संक्षिप्त सारांश लिखिए। कविता के बहाने कविता के बहाने कविता में कुंवर नारायण ने इन दिनों नामक काव्य संग्रह से ली है ये कविता, और इस कविता के माध्यम से कवि ने काव्य प्रेमियों को आश्वस्त करना चाहा कि भौतिकवादी जो विचारधारा है इस युग में कविता के अस्तित्व पर कोई संकट नहीं है। कवि ने चिड़िया की उड़ान, फूलों के खिलने, कविता के व्यापक प्रभाव, उनके चिरंजीवी आनंद की ओर संकेत किया है। बच्चों के खेल द्वारा कवि संदेश देना चाहता है कि बच्चों के खेल की तरह कविता भी लोगों को परस्पर मिलाने का काम करती है, वह घरों और देशों की सीमाओं में नहीं बांधती। कमरे में बंद अपाहिज कविता का जो प्रतिपाद उद्देश्य संदेश है वो क्या है, इस कविता के माध्यम से ये हमने देख लिया कि किस प्रकार से दूरदर्शन है वो इन लोगों की संवेदनाओं के साथ खेलता है, यानी असंवेदनशील हो गया है और इनकी पीड़ा को टीवी पे भेजता है और इनकी पीड़ा का कोई ध्यान उनको नहीं है। शमशेर बहादुर सिंह की कविता उषा नवीन बिंबु और उपमानों को जीवंत दस्तावेज है, कैसे स्पष्ट कीजिए।
तो उषा शमशेर बहादुर सिंह एक प्रयोगवादी रचना है और कवि ने इसमें सूर्योदय के पहले के भोर के जो सुंदर प्राकृतिक चित्रण है, दृश्य होता है, उसका चित्रण किया है। कवि परिचय। नेक्स्ट जो अपना वीडियो होगा वो कवि परिचय होगा और कवि परिचय में हरिवंश राय बच्चन जितने भी अपने कवि हैं हिंदी में, उनका हम परिचय देखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट और महत्वपूर्ण वीडियो में, तब तक थैंक्स, ऑल द बेस्ट. इसकी ग्रामर आपको करवाई जा चुकी है।